दोस्तों, क्या आपको दिक्कत होती है कि कौन सा बांध किस राज्य में है और किस नदी पर है? अगर ऐसा जो है कभी कभार आप ऐसा भूल जाते होंगे, उसे किस तरीके से हम हमेशा दिमाग में रखें कि हम उसे ना भूल पाए, उसके लिए बेहतर ट्रिक लेकर हम आए हैं और उसे हम लोग देखते हैं जिससे कि जो है वो आपके दिमाग में हमेशा बना रहे। देखिएगा बच्चों, सबसे पहले ये कौन सा नदी बांध है, किस नदी पर है, किस राज्य में है, इसे ऐसे याद करना है कि दोबारा जो है इसे रिवाइज कभी भी नहीं करना है। तो कैसे याद करेंगे, देखिएगा जैसे टेहरी बांध है, भागीरथी नदी पर है, उत्तराखंड है। बच्चों सबसे अच्छी बात यह है कि नदी और राज्य दोनों हम लोग एक साथ याद करेंगे, वरना कभी राज्य याद रहता है, कभी नदी याद रहती है। तो देखिएगा इसमें टेहरी बांध भागीरथी नदी पर है और उत्तराखंड में है। तो देखो कितना आसान है याद रखना। इसमें देखो, इसमें दो शब्द हैं, टी और हरी। हरी टी अर्थात ग्रीन टी, ग्रीन टी जो पीता है उसके बाद वो लोग दौड़ते हैं, अपना स्लिमनेस बनाते हैं। तो याद रखना, हरी टी पीकर या ग्रीन टी पीकर भागो। जब भागोगे तो आप समझते हो सबसे आगे जो है वो उतर, सबसे आगे उतरोगे, लोगों में सबसे आगे उतरोगे। याद रखना, टी हरी ग्रीन टी पीकर जब भागोगे तो लोगों में सबसे आगे आओगे, सबसे आगे उतरोगे, सबसे आगे आपका नाम होगा। तो इसे ऐसे याद रखिएगा। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर है, गुजरात राज्य में है। तो याद रखना ये सरदार शब्द है, सरदार आपको पता होगा कबीलों के होते हैं। नर्मदा, नर्मदा में दो शब्द है, एक है नर, एक है मादा। अर्थात कबीलों के सरदार, कुछ कबीलों के सरदार जो है नर होते थे, कुछ के मादा होते थे। तो याद रखना, चाहे नर जो हो और चाहे मादा हो, बस गुजारा चलना चाहिए, गुजारा चलना चाहिए काफिला का, गुजारा चलना चाहिए उसको जो है वो ग्रुप का। तो याद रखना, सरदार चाहे नर हो चाहे मादा हो, बस उसका गुजारा चलना चाहिए। रानी लक्ष्मीबाई बेतवा नदी उत्तर प्रदेश में। तो रानी लक्ष्मीबाई आपको पता है एक ऐसी जो है वो रानी हुई है जिन्होंने अंग्रेजों को कड़ा जवाब दिया है। हमेशा हमेशा हर चीज, हर प्रश्न का या हर कार्यवाही का उत्तर देने के लिए तैयार रहती थी। तो रानी लक्ष्मीबाई हमेशा बेताब रहती थी, क्या करने के लिए? उत्तर देने के लिए अंग्रेजों का, अंग्रेजों की हर कार्रवाई का उत्तर देने के लिए हमेशा बेताब रहती थी। तो लक्ष्मीबाई, बेतवा नदी, उत्तर प्रदेश। देखिएगा बच्चों, रणजीत सिंह सागर बांध रावी नदी पर है और पंजाब में है। पंजाब में ये शब्द देखिएगा, ये शब्द है जॉब। जॉब का मतलब होता है नौकरी। अगर आपको नौकरी मिल गई तो समझो आपने रण जीत लिया। नौकरी मिल गई तो रण जीत लिया, समझ लो रब आप पर खुश हो गए।
जब आपने जॉब मिल गई तो समझ लो रण जीत लिया, समझ लो रब जो है वो आप पर मेहरबान है, रब को आपने खुश कर लिया, रब आप पर खुश है। तो आगे देखिएगा बच्चों, कोयना नदी, कोयना नदी पर है, कोयना बांध कोयना नदी पर महाराष्ट्र में है। तो देखिएगा महाराष्ट्र काफ़ी बड़ा है, वहाँ इतना बड़ा राज्य है, तो जब आप वहाँ जाएंगे तो कोई ना कोई, कोई ना कोई आपको मिल जाएगा कि आप जो काम करने जा रहे हैं उस काम में हेल्प दिलाने के लिए। तो महाराष्ट्र में कोई ना कोई मिल जाएगा, महाराष्ट्र में कोई ना कोई मिल जाएगा। आप देखिएगा उड़ीसा में जो है महानदी पर हीराकुंड बांध है। बच्चों याद रखना, ये हीराकुंड बांध भारत का सबसे लंबा बांध है। तो ये देखिएगा इसमें हीरा शब्द है, ये महानदी है। एक बात बताओ बच्चों, जिस नदी में हीरा पाया जाएगा तो वो नदी फिर नदी नहीं, वो क्या होगी? महानदी। महानदी में ही हीरा मिल सकता, नॉर्मल नदी में हीरा नहीं मिल सकता। हर आदमी उड़कर ऐसी नदी पर जाना चाहेगा, हर आदमी उड़कर ऐसी नदी पर जाना चाहेगा जिस नदी में क्या मिल रहे हो, हीरा मिल रहे हो। अब देखिएगा ये फरक्का बांध किस पर है? गंगा नदी पर है। और किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल में है। तो याद रखना, क्योंकि गंगा नदी जाकर बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल में जाकर डेल्टा बनाती है, तो बंगालियों को बड़ा फक्र है गंगा नदी पर। तो देखिएगा बंगालियों को गंगा नदी पर बहुत ही फक्र है, गर्व है, प्राउड है। बंगालियों को गंगा नदी पर बहुत ही फक्र है, या फक्र करते हैं गंगा नदी पर बंगाली। उसके बाद है कश्मीर चिनाव बगलिहार, और फिर जो है कश्मीर चिनाव सलाल। तो देखिएगा दोनों ही चिनाव नदी पर हैं, बगलिहार भी है और सलाल भी है। तो लोग कहते हैं कि एक कोई महिला खड़ी हो रही है भाई चुनाव में, तो लोग कह रहे हैं अरे पगली, बगली को कर लेंगे पगली, अरे पगली कश्मीर के चुनाव में मत खड़ी हो, अरे पगली कश्मीर के चुनाव में मत खड़ी हो। क्यों? क्योंकि जो चुनाव है वो सही सलामत वहाँ अभी नहीं हो रहे हैं। सलाल मतलब सही सलामत। पगली चुनाव जो कश्मीर का है उसमें मत खड़ी हो, क्योंकि अभी चुनाव जो है सही सलामत नहीं हो रहे हैं, क्योंकि सलाल भी चुनाव नदी पर है कश्मीर के। तो याद रखना, पगली कश्मीर के चुनाव में मत खड़ी हो, क्योंकि चुनाव जो है वो अभी सही सलामत नहीं हो रहे हैं। उसके बाद में ये देखिएगा रामगंगा बांध रामगंगा नदी पर है उत्तराखंड पर। तो याद रखना, हम अपना उत्तराधिकारी उसी को बनाएंगे जो राम जैसा हो और गंगा जैसा पवित्र हो। वही बात है, राम गंगा राम गंगा। तो हम अपना उत्तराधिकारी उसी को बनाएंगे जो राम जैसा मर्यादित व्यक्ति हो, जो गंगा जैसा पवित्र हो। तो याद रखना ये दोनों ही याद रहेंगे। लखवार बांध किस पर है? तो लखवार बांध जो है वो यमुना नदी पर है, उत्तराखंड में। तो लखवार का मतलब लाखों में, यमुना में ये मुन्ना या हटा दीजिएगा तो लाखों में है मेरा मुन्ना, जो क्या करेगा, दुश्मनों को खंड खंड कर देगा। लाखों में है मेरा मुन्ना जो दुश्मनों को क्या कर देगा, खंड खंड कर देगा। और बच्चों बहुत अच्छा है ये अलमाटी बांध, बहुत पूछा जाता है, कृष्णा नदी पर और कर्नाटक में है अलमाटी बांध। तो आपको पता है कृष्ण का आप लोगों ने बहुत सुना होगा, कृष्ण बचपन में क्या खा लेते थे, माटी खा लेते थे। और जब माँ उनकी देख लेती थी तो बहुत नाटक करते थे, नाटक करते थे। कृष्ण माटी खाकर क्या करते थे, नाटक करते थे अपनी माँ के सामने। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा कर्नाटक। तो जो भद्र पुरुष होते हैं वो चाहे कितना भी तंग हो जाए लोगों से, जो अच्छे लोग होते हैं कितना भी तंग हो जाएं लेकिन वो नाटक नहीं करते हैं। भद्र पुरुष तंग आकर भी नाटक नहीं करते हैं। तो याद रखना तुंगभद्रा बांध, तुंगभद्रा नदी, कर्नाटक। उसके बाद देखिएगा बच्चों नागार्जुन बांध कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश में। नागार्जुन बांध कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश में। नागार्जुन का मतलब अर्जुन, जहां अर्जुन होंगे वहां उनके कृष्ण तो होते ही हैं। कृष्ण ने ही अर्जुन का अंधकार मिटाया था। आंध्र प्रदेश मतलब अंधकार। तो याद रखना कृष्ण ने अर्जुन का क्या मिटाया था, अंधकार मिटाया था, तभी तो वो युद्ध के लिए तैयार हुए। मेटूर बांध कावेरी नदी पर है, कहाँ है, तमिलनाडु में है। तो याद रखना जो कावेरी है, कावेरी जो है वो तमिलनाडु में क्या करने जा रही हैं, टूर पर जा रही हैं। कहाँ जा रहे हैं, टूर पर। उन्हें पता है ऊटी तमिलनाडु में ही है, तो कावेरी तमिलनाडु के ऊटी में या कावेरी तमिलनाडु में कहाँ जा रही हैं, टूर पर जा रही हैं, घूमने जा रही हैं। पेरियार पर इडुक्की बांध है और कहाँ है, केरला में है बच्चों। तो केरला को समझो करेला, और आपको पता है साउथ में इडली डोसा वगैरह ये सब बहुत चलता है। तो करेला के साथ इडली खाओ। कौन कह रहा है, दोस्त कह रहे हैं यार करेला के साथ क्या खाओ, इडली खाओ। बताओ करेला के साथ इडली खाएगा उसका क्या हाल होगा, ऐसे ही समझो। लेकिन दोस्ती में वो कह रहे हैं कि अरे यार करेला के साथ क्या खाओ? इडली खाओ। आपको याद रहेगा, जब भी करेला देखोगे तो इडली याद आएगी, इडली देखोगे तो करेला याद आएगा। ये आपको बच्चों पता ही होगा, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है। भाखड़ा बांध आपको पता है कि सतलज नदी पर है और कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। याद रखना, हिमाचल का भी क्षेत्र आता है और इसी में ही पंजाब का क्षेत्र भी आता है। मेन बच्चों पंजाब और फिर जो है हिमाचल की बात आ जाती है। ये अब बचपन से सुनते आ रहे हैं तो इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। बाकी देखिएगा, पोंग बांध, ब्यास नदी, हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश को हिमाचल की बात कर लो चाहे हिमालय कह लो, लेकिन ये ब्यास को हम क्या कह सकते हैं? प्रयास, ठीक है। और पोंग को क्या कह सकते हैं? ढोंग। तो आप क्या कहना चाह रहे हैं कि भाई हिमाचल पर चढ़ने का या हिमाचल पर जो आप प्रयास कर रहे हो वो ढोंग है। हिमाचल पर जो आप प्रयास कर रहे हैं जाने का वो क्या है? वो ढोंग है। ढोंग के पोंग बांध याद रखना। हिमाचल पर ब्यास मतलब प्रयास, तो हिमाचल पर जो जाने का आपका प्रयास है वो क्या है? वो ढोंग है, आप जाना नहीं चाह रहे हैं। तो इस तरीके से बच्चों ये जो है वो आपकी ट्रिक हो गई है और ये बहुत ही आसान ट्रिक आपके लिए हम लेकर आए थे। इसी तरीके से बेहतर से बेहतर शानदार ट्रिक जो है वो जानने के लिए और अपने एग्जाम को बहुत सरलतम बनाने के लिए हमारे Career Time Online मंच से जुड़े रहिएगा। Okay, thank you.